नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी एक साथ इतने सारे ब्लाउज को हम कैसे काटें। तो यहाँ पे देखिए, हम एक ब्लाउज को एक बार में काटते, लेकिन हम यहाँ पे इतने सारे ब्लाउजों को एक ही नाप के हम किस तरीके से काटेंगे आज मैं आपको बताऊंगी। क्योंकि जो लोग नए हैं वो नहीं जानते कि अगर हमारे पास बहुत सारे ब्लाउज हैं तो उनको हम कैसे काटें, वो भी बहुत आसान और सरल तरीके से। जिस तरीके से टेलर लोग काटते हैं तो वो क्या करते हैं, पहले हमें एक ब्लाउज काटना है, उसके बाद हम सारे ब्लाउज को काटेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये पांच ब्लाउज हैं, तो इन सबको मैं काटूंगी। तो सबसे पहले हम एक ब्लाउज को काटेंगे। तो हमने ये पंद्रह पंद्रह रुपए वाले दो अस्तर लिए हैं और बीस बीस वाले ये हमारे पास चार अस्तर हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम एक पंद्रह रुपये वाला अस्तर है उसको डबल करके रखेंगे। तो कपड़े को हम इस तरीके से डबल कर लेंगे। यहाँ पे लेंगे हम पहले चेस्ट का नाप। तो यहाँ पे देखिए पीछे की साइड है बाईस इंच है और इसकी जो लंबाई है वो है साढ़े चौदह इंच। तो यहाँ पे हम पहले साढ़े पंद्रह इंच लंबाई लेंगे, साढ़े पाँच इंच शोल्डर लेंगे और बाईस का आधा करेंगे तो ग्यारह इंच। ग्यारह इंच हमने फिटिंग का निशान लगा लिया। आरुमल लेंगे, वो लेंगे हम छः इंच के। आधा इंच हमें यहाँ पे लेके गोलाई में ऐसे निशान लगाना है। डेढ़ इंच की लेनी है हमें यहाँ पे सिलाई के लिए कपड़ा। दो इंच की गले की चौड़ाई, गले की लंबाई लेंगे हम यहाँ पे दस इंच और यहाँ से गोलाई। पीछे की साइड हम प्लेट का निशान इस तरीके से लगाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे पीछे का पल्लर काटेंगे। अब देखिए पीछे वाले पल्लर को हम इस तरीके से रखेंगे। आगे की गले की लंबाई लेंगे हम यहाँ पे सात इंच। अब देखिए हमें यहाँ पे तीरे का निशान लगाना है। तीरे का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे तेरह इंच पे।
तो देखिए तेरह इंच पे हमने निशान लगा लिया। अब ग्यारह इंच हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। अब हमें यहाँ पे तीरे का निशान लगाना है और इसको हम तीन भागों में बांटेंगे। तो साढ़े तीन इंच का हम यहाँ पे तीरा बनाएंगे और साढ़े सात इंच कटोरी बनाएंगे, साढ़े सात इंच की। आधा इंच हम यहाँ पे आगे वाला जो आरूमल है इसको काटेंगे, यहीं तक काटना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा लंबाई में कपड़ा कम था तो ये हमारा तीरा है नीचे का, लेकिन हम इसको बड़ा काटेंगे और ये हमारी कटोरी है। तो हमारे आगे और पीछे के दोनों पल्लन निकल आए हैं। अब हमें क्या करना है, जो हमने दूसरा स्थल है उसके ऊपर ये कटोरी को रखेंगे। कटोरी को हमें तिरछा रखना है। यहाँ पे लेंगे एक इंच, एक इंच हमें यहाँ पे लेना है। नीचे की साइड हम डेढ़ इंच लेंगे और देखिए हमें नीचे की साइड गोलाई में इस तरीके से निशान लगाना है। अब यहाँ पे हमारी ये जो नीचे की कटोरी है वो हमारी बराबर है और इसमें से हम गले की पट्टी निकाल लेंगे। फिर आप लोग बोलेंगे कि इस कटोरी का हम क्या करें, तो इसमें से हमें गले की पट्टी निकालनी है। अब हमारा जो नीचे का तीरा है उसको हमें ऐसे करके रखना है। आधा इंच हम इसको छोटा ही काटेंगे। अब देखिए नीचे का तीरा हमने दो इंच बड़ा लिया है। अब हमारे पास ये चार अस्तर बचे हैं। अब देखिए चारों अस्तरों को हमने एक दूसरे के ऊपर रख लिया है। अब देखिए हमें इस तरीके से रखना है।
अब देखिए जो नीचे का तीरा है वो हम यहाँ पे रखेंगे। अब देखिए अस्तर हमारे अच्छे से कट गए हैं। अब हमारा जो साड़ी का कपड़ा है उसको देखना है, क्योंकि ये छोटे बड़े हैं, यहाँ पे कोई कपड़ा छोटा है साड़ी का। तो यहाँ पे पट्टी जुड़ी हुई है, इसको निकाल लेंगे। तो देखिए हमने पाइपिंग को निकाल लिया और ये पट्टी है वो अलग से जुड़ी हुई है, इसको भी हमने निकाल लिया है। अब हमें कपड़े को इस तरीके से डबल करना है। तो यहाँ पे चौड़ाई कम है, तो इस तरीके से देखिए ये कपड़ा नहीं निकलेगा, ये चौड़ाई में कम है। तो हमें कपड़े को इस तरीके से डबल करना है। तो देखिए कपड़ा हमारा कम है तो हमने इसको ऐसे करके डबल किया और नीचे का जो बगली का तीरा वो हमने यहाँ पे रख लिया। और हमारे पास ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें कटोरी निकालनी है और बाजू। अब इस तरीके से देखिए हमने कपड़े को डबल करके रखा है। और यहाँ पे जो हमारा पट्टी का कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हम निकालेंगे नीचे का तीरा।
अब देखिए हमने यहाँ पे नीचे का तीरा भी निकाल लिया। अब हमारे पास ये कपड़ा बचा है तो इसमें से हमें बाजू निकालनी है। देखिए कपड़े को हमें इस तरीके से डबल करना है और हमने लंबाई ले ली आठ इंच। अब हम इसको ऐसे करके डबल करेंगे। अब यहाँ पे आठ इंच लिया है और यहाँ पे हम जोड़ लगाएंगे। तो हमारे पास ये कपड़ा है, इसका हमें जोड़ लगाना है इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारी चौड़ाई हो जाएगी दस इंच। तो इसको हम बाद में काटेंगे। तो अगर आपके पास छोटे कपड़े हैं तो फिर आपको बाजू में जोड़ लगाना पड़ेगा। और ये हमारा कपड़ा है वो बॉर्डर वाला है। अब देखिए कपड़े को हमने इस तरीके से डबल करके रखा है। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये पीछे का पल्लर है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा कटा हुआ कपड़ा है, तो यहाँ पे देखिए हम आगे का जो तीरा है उसको रखेंगे इस तरीके से। और यहाँ पे हम नीचे का तीरा रख लेंगे और यहाँ पे रखेंगे हम अपनी कटोरी को। तो देखिए आगे के पल्ला निकल गए और इसमें से हमें निकालनी है बाजू। तो यहाँ पे भी चौड़ाई कम है, पंद्रह इंच की चौड़ाई है। इसमें भी हमें यहाँ पे जोड़ लगाना पड़ेगा। अब यहाँ पे भी इसी तरीके का बॉर्डर वाला कपड़ा है, यहाँ पे चौड़ा बॉर्डर है, इसकी हम बाजू बनाएंगे। अब देखिए इसकी भी चौड़ाई कम है, तो इसकी चौड़ाई वो चौदह इंच की है, तो इसमें भी हमें जोड़ लगाना है बाजू में।
तो ये हमारा नीचे का तीरा हो गया और इसमें से हमें बाजू निकालनी है। तो यहाँ पे भी चौड़ाई कम है। तो यहाँ पे देखिए चौड़ाई है पंद्रह इंच, तो इसमें भी हम जोड़ लगाएंगे। अब हमारा ये आखिरी कपड़ा बचा हुआ है और ये बड़ा कपड़ा है, तो इसको हमें डबल करके रखना है। देखिए यहाँ पे हमें बाजू बड़ी निकालनी है, तो इस तरीके से हम कपड़े को काटेंगे। तो देखिए हमने नीचे का तीरा निकाल लिया, अब ये कपड़ा बचा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ये डिजाइन बनी हुई है, तो कपड़े को हम इस तरीके से डबल करेंगे और डबल करने के बाद इसकी जो चौड़ाई है वो सत्रह इंच है और इसको हमें इस तरीके से एक बार और डबल करना है। अब यहाँ पे लगाएंगे हम कटिंग का निशान। तो यहाँ पे लेंगे देखिए हम चार इंच, इसको हमें ऊपर के साथ ऐसे लेके जाना है। तो देखिए अगर हमें लगेगा कि बाजू की चौड़ाई कम है तो जो ये कटिंग का कपड़ा है इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी ये बाजू अच्छे से निकल आई है। अब देखिए यहाँ पे हमारी ये बाजू की कटिंग भी हो गई और आगे पीछे के पल्लर भी हो गए। और जैसे ये छोटा कपड़ा था तो इसमें से भी हमने कटिंग कर ली है और बाजू रह गई है। और ये भी छोटा कपड़ा था तो इसकी बाजू हम बाद में काटेंगे। यहाँ पे हमारा चौथा कपड़ा है, इसका भी बाजू का कपड़ा छोटा है तो वो भी हम बाद में निकालेंगे। और ये हमारा सबसे छोटा कपड़ा है पांचवा। तो अगर आपके पास इस तरीके से ज्यादा ब्लाउज आते हैं तो आपको पहले अस्तर की कटिंग करनी है, उसके बाद साड़ी के कपड़े की। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। जैसे मैं कटिंग करती हूँ उसी आसानी और सरल तरीके से आप भी कटिंग करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।